हेलो फ्रेंड्स, आज Yummy Bake में बन रही है बहुत ही अमेजिंग सी चटपटी मसालेदार चना दाल की पूड़ी। आपने कई तरीके की पूड़ी खाई होगी, क्या आपने कभी चने दाल की पूड़ी खाई है? नहीं तो मेरे साथ चने दाल की पूड़ी बनाना सीखें और इंजॉय करें। ये पूड़ी खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी होती है। बिना फटे, बिना तेल भरे आज हम चटपटी मसालेदार, बाजार से भी ज़्यादा टेस्टी चने दाल की पूड़ी घर पर बनाएंगे, वो भी घर में रखे कुछ सामान से। चलिए देर ना करते हुए बनाना शुरू करते हैं। चने की दाल की पूड़ी बनाने के लिए हम लेंगे बाउल। बाउल में डालेंगे दो कप चने की दाल। अब हम दाल को साफ पानी से धोएंगे। हमें दाल का स्टार्च निकालना है तो इसे अच्छे से साफ पानी से रगड़ रगड़ कर धोएंगे। लीजिए, हमने दाल को अच्छे से धो लिया है। चने की दाल शरीर के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होती है। ये इम्यूनिटी को मजबूत करती है, हड्डियों को मजबूत करती है, इसलिए बच्चों को ज़रूर चने की दाल से बनी हुई चीज़ें खिलानी चाहिए। अब हम लेंगे कुकर। अभी हम कुकर को गैस पर नहीं रखेंगे। कुकर में डालेंगे धुली हुई दाल, साथ में डालेंगे चार कप पानी। याद रखिएगा, जितनी हम दाल लेंगे उससे दुगना पानी लेंगे। मैं यहाँ दो कप दाल ले रही हूँ तो चार कप पानी लेंगे। अब हम डालेंगे एक टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून नमक डालकर अच्छे से मिक्स करेंगे और लो मीडियम फ्लेम पर दाल को चार सीटी आने तक बॉईल करेंगे। जब तक कुकर में सीटी आएगी हम आटा गूंथ लेते हैं। हम लेंगे गेहूं का आटा। आप जितना आटा डेली यूज़ करते हैं ले सकते हैं। आटे में डालेंगे एक टीस्पून नमक। रोटी या पूड़ी का स्वाद कई गुना बढ़ जाता है। आटा ना ज़्यादा टाइट गूंदना है ना ज़्यादा लूज गूंदना है। आप देख सकते हैं आटे को अच्छे से गूंथ लिया है। अब हम आटे को 15 मिनट के लिए ढककर साइड में रखेंगे। इससे आटा बढ़िया से फूल जाएगा। कुकर में चार सीटी आ गई है। अब हम गैस को करेंगे बंद। कुकर की सीटी निकल गई है। अब हम दाल को चेक कर लेते हैं। देखिए, दाल का सारा पानी सूख गया है, दाल बढ़िया से पक गई है। अब इसे हम प्लेट में निकालेंगे। अगर आपको लगे कि दाल गीली है, दाल में थोड़ा पानी रह गया है, तो आप गैस को ऑन करें और दो मिनट के लिए दाल का पानी सुखा लें। दाल को प्लेट में निकाल के पाँच से दस मिनट के लिए ठंडा करेंगे। जब तक दाल ठंडी हो रही है हम मसाले भून लेते हैं। हम लेंगे कढ़ाई। कढ़ाई में डालेंगे चार टेबलस्पून सरसों का तेल। सरसों के तेल से दाल के मसालों में बहुत ही बढ़िया स्वाद आता है। लो फ्लेम पर तेल को करेंगे गर्म। तेल गर्म होते ही हम डालेंगे एक तेज पत्ता, एक टीस्पून जीरा, एक टीस्पून हींग और 30 से 40 सेकंड तक इसे भूनेंगे। फ्रेंड्स, चने की दाल की पूड़ी बनाना बहुत ही आसान है और आप कहीं बाहर जा रहे हैं और किसी भी ट्रैवलिंग में बनाकर आसानी से ले जा सकते हैं। ये खाने में बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है। 30 से 40 सेकंड हो गए हैं। अब हम डालेंगे एक टेबल स्पून चॉप्ड लहसुन और इसे लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। लहसुन को ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो ये कड़वा हो जाएगा और पूड़ी के मसाले का स्वाद कड़वा कड़वा आएगा। अब हम डालेंगे दो चॉप्ड प्याज। प्याज को मैंने रफली काट लिया है। अब इसे मीडियम फ्लेम पर लाइट गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। एक बात और, आप कहीं दूर का सफ़र कर रहे हैं तो आप बिना लहसुन और बिना प्याज के चने की दाल की पूड़ी बनाकर ले जा सकते हैं। दूर के सफ़र में लहसुन और प्याज पूड़ी में नहीं डालेंगे, नहीं तो टेस्ट बिगड़ सकता है। प्याज को पाँच से दस मिनट तक लाइट गोल्डन होने तक भूनेंगे। साथ में डालेंगे एक टीस्पून नमक। नमक डालने से प्याज जल्दी भुनेगी। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आती है तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में मुझे लिखकर ज़रूर बताएं। पाँच से दस मिनट हो गए हैं, प्याज बढ़िया से लाइट गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब हम इसमें डालेंगे सूखे मसाले। याद रखिएगा, मसाले डालेंगे तो फ्लेम को लो करेंगे, नहीं तो सारे मसाले जल सकते हैं। अब हम डालेंगे एक टेबल स्पून हल्दी पाउडर, एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक टीस्पून गरम मसाला, एक टीस्पून चाट मसाला, एक टीस्पून कद्दूकस की हुई अदरक, चार से पाँच बारीक कटी हरी मिर्च डालेंगे और अच्छे से मिक्स करेंगे। साथ में एक टेबल स्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर डालने से चने के दाल के मसाले में बढ़िया कलर आएगा। अच्छे से पाँच से सात मिनट तक लो फ्लेम पर भूनेंगे। आप देख सकते हैं मसाले अच्छे से भुन गए हैं। अब हम डालेंगे चने की दाल। दाल ठंडी हो गई है, इसे हम कढ़ाई में डालेंगे और पाँच मिनट तक अच्छे से मसालों के साथ मिक्स करेंगे। इससे दाल और मसाले आपस में मिक्स हो जाएंगे। पाँच मिनट हो गए हैं, सारे मसाले दाल में बढ़िया से मिक्स हो गए हैं। अब हम हरा धनिया डालेंगे और गैस को करेंगे बंद। अब जो हमने चने की दाल का मसाला बनाया है, इसे पाँच से सात मिनट के लिए ठंडा करेंगे। लीजिए, मसाला भी ठंडा हो गया है और आटा भी सेट हो गया है। अब हम आटे की एक लोई लेंगे और इसे मसलकर गोल करेंगे। इसमें सूखा आटा लगाकर बेलेंगे और एक चम्मच दाल का मसाला डालेंगे और अच्छे से इसके मुंह को बंद करके हल्के हाथों से बेलेंगे। आप देख सकते हैं मैं किस तरीके से कर रही हूँ। आप देख रहे हैं पूड़ी कहीं से भी फटी नहीं है और मसाला भी कहीं से नहीं निकला है। पूड़ी में मसाला भरने का एक और तरीका है, वो भी मैं आपको बता देती हूँ। हम एक आटे की लोई लेंगे, लोई को अंगूठे से प्रेस करते हुए कटोरी की शेप देंगे और एक टीस्पून मसाला भरेंगे और इसको बंद करेंगे। फिर लोई को अंगूठे से प्रेस करते करते गोल करेंगे और बेलन से हल्का सा बेलेंगे। आप देख रहे हैं सभी पूड़ी को इसी तरीके से भर के रखेंगे। आपको जो तरीका अच्छा लगे आप उस तरीके से पूड़ी को भरें और बेलें। सभी पूड़ियों को इसी तरीके से भर कर रखेंगे।
अब हम कढ़ाई में तेल गरम करेंगे। तेल गरम होते ही लो मीडियम फ्लेम पर एक एक करके पूड़ी डालेंगे और इसे फ्राई करेंगे। आप इसे चने की दाल की कचौड़ी भी कह सकते हैं या पूड़ी भी कह सकते हैं। इस पूड़ी को हाई फ्लेम पर नहीं तलेंगे, नहीं तो पूड़ी जल जाएगी और अंदर से पकेगी नहीं। ये अंदर से फूल गई है। अब इसे पलट लेंगे। आप देख सकते हैं कि पूड़ी रेडी हो गई है, इसे निकाल लेंगे। सभी पूड़ियों को इसी तरीके से तलेंगे और रेडी करेंगे। लीजिए, तैयार है हमारी चने के दाल की चटपटी मसालेदार पूड़ी। आप देख रहे हैं, पूड़ी ना तो फटी है ना पूड़ी में तेल भरा है, बिल्कुल Oil Free चने के दाल की हेल्दी पूरियां तैयार हो गई है। इसे आप खीर के साथ या चटनी के साथ खाएं, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। मैं इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, दाल पूरी तरीके से अंदर चिपक गई है, कहीं से भी दाल कम या ज़्यादा नहीं है और पूड़ी के अंदर कोई तेल भी नहीं है। आप भी इसे बनाकर try करें, बहुत ही आसानी से घर पर बन जाएगी। ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और हेल्दी पूड़ी है। बच्चे बाहर के सामान से ज़्यादा यही पूड़ी खाना पसंद करेंगे। मुझे comment करके ज़रूर बताएं कि आपको ये recipe कैसी लगी। जल्दी मिलते हैं नई वीडियो में नई recipe के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।